हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है SANJEEV SIR ITI के यूट्यूब चैनल में। ध्यान दीजिएगा, आज का हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रीशियन प्रैक्टिकल हो या फिटर प्रैक्टिकल हो। तो प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम देने जाते हैं तो वहाँ पे किस टाइप का पेपर हम लोगों के पास मिलता है, तो इसको हम लोग ध्यान से देखेंगे। तो देखिए जी, एग्ज़ाम में हम लोग जाते हैं तो हम लोगों के पास इस टाइप का पेपर आता है। देखिए पेपर हमारे पास हर कॉलेज का अपना अपना होता है जी। तो जैसे देखिए यहाँ पे इस टाइप में रहता है, जैसे देखिए यहाँ पे फर्स्ट में रहता है परीक्षा केंद्र का नाम, उसके परीक्षा केंद्र का कोड यानी कॉलेज का कोड होता है, उसके संस्थान का नाम यानी आप किस संस्थान से हैं उसका नाम लिखिए, उसके संस्थान का कोड। उसके बाद परीक्षार्थी का नाम जी, जिससे आपका जो भी नाम है उसको लिखते हैं यहाँ पे, उसका रोल नंबर भरते हैं, उसका जो व्यवसाय जो भी इलेक्ट्रीशियन हो इलेक्ट्रीशियन से भरिए, फिटर हो या फिटर से भरिए। वर्ष लिखते हैं जी, आपका कौन सा वर्ष में अभी एग्जाम है, जैसे ये 2022 है तो 2022 यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिनांक दिया जाता है, यानी किस डेट में एग्ज़ाम दे दिया जा रहा है उसका डेट लिखते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए परीक्षार्थी का हस्ताक्षर जी, यानी जो भी स्टूडेंट्स एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उनका यहाँ पे सिग्नेचर होना चाहिए। क्लियर हुआ जी। तो देखिए ये सब में बहुत सारे कॉलेज में देखिए इस टाइप का ना फॉर्मेट मिलकर आप लोग को इस टाइप से भी फॉर्मेट मिलता है। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे देखिए रोल नंबर बॉक्स में दिया है भरने के लिए, यहाँ पे व्यवसाय नाम या परीक्षार्थी का नाम, तो ये सब लिखा रहता है बहुत सारे जगह पे। देखिए यहाँ पे फिर यहाँ पे भी सिग्नेचर करने का ऑप्शन है, यहाँ पे देखिएगा। ये बाकी सब ये आप लोगों को नहीं भरना होता है, तो इसमें रोल नंबर आपका जो भी होता है इसमें भरिए। उसके बाद यहाँ व्यवसाय क्लियर हुआ। एक टाइप का और फॉर्म होता है, जैसे देखिए जी, जैसे इसमें देखिए, इसमें केंद्र का नाम, उसके परीक्षार्थी का नाम, व्यवसाय का नाम, जिला क्या है, रोल नंबर क्या है, सेशन कौन सा है आपका, उसके दिनांक, उसके बाद विद्यार्थी का हस्ताक्षर, यानी जो एग्जाम देने बैठे हैं जी उनका यहाँ पे प्रॉपर सिग्नेचर होना चाहिए। क्लियर हुआ जी। तो अभी देखिए ये तो हम लोग देख लीजिए तीन प्रकार का कॉपी हमारा टोटल होता है तीन प्रकार से। तो देखिए आपके कॉलेज में हो सके इस तीनों में से कोई भी फॉर्मेट आप लोग को एग्जाम में दिया जा सकता है, तो ध्यान में रखिएगा ये कैसे भरा जाता है, आप लोग डिटेल्स रूप से बता दिए। अब देखिए एग्जाम जाते हैं देने तो एग्जाम में कॉपी को लिखते कैसे हैं जी।
कॉपी को यानी सबसे पहले तो हम लोग को कॉपी मिलता है इस टाइप सा। तो ध्यान से देखिएगा, इसको थोड़ा सा आप लोगों को बड़ा करना है कि देखिए इस टाइप से बुक कॉपी रहता है। देखिए ये हमारा दो पेज का रहता है, यहाँ से देखिएगा यहाँ पे एक देखिए तो प्रैक्टिकल का हो, देखिए ये दोनों ट्रेड के लिए है जी, इलेक्ट्रीशियन से आप है या फिटर से, दोनों के लिए ये कंपल्सरी है। तो देखिए दोनों में पेज इतना ही मिलता है, सिर्फ उसमें कितना पेज, एक और दो पेज, दो पेज मिलता है आपको। क्लियर है जी। इसमें पृष्ठों की संख्या कितनी होती है, एक दो तीन और ये चार, तो चार होती है। तो ध्यान से देखेंगे एग्जाम में कैसे लिखते हैं। तो एग्जाम में ये सब तो अपना इसमें डिटेल्स भर दीजिएगा, नाम पता, ये परीक्षार्थी का नाम, अपना डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे रोल नंबर, यहाँ पे सिग्नेचर करने के बाद आगे क्या किया, क्या करते हैं, ये जो पेज मिला है जी इसको हम इस पेज को चार भाग में हम लोग फोल्डिंग करते हैं। कितना भाग में फोल्डिंग करेंगे जी, चार भाग में हम लोग फोल्डिंग करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे ये हमारा कितना भाग में हुआ जी, टोटल दो भाग में हुआ। उसके चौथा भाग देखिए चार भाग में ना हमको करना। अब इसको भी अब बीच से क्या करेंगे, इसको भी दो भाग में हम इसको बांटेंगे। तो ये वाला हमारा क्लियर हुआ जी। तो यहाँ पे देखिएगा ये चार भाग में हम लोग फोल्डिंग कर दिए। देखिए प्रैक्टिकल का कॉपी लिखने से पहले ये आपको अनिवार्य है जी। तो देखिए ये कब काम कीजिएगा, जब यहाँ पे पूरा डिटेल्स भर ले रहे हैं जी, जो भी है। देखिए ये भी फॉर्मेट आपको एग्जाम में मिल सकता है आपके कॉलेज में, या इस टाइप का फॉर्मेट या यहाँ पे इस टाइप का फॉर्मेट। तो ध्यान में रखिएगा आपको जो भी फॉर्मेट मिले जी, तो सब उस पेज को सबसे पहले लिखने से पहले क्या करते हैं जी, ये फॉर्मेट भर देने के बाद ये चार भाग में इसको फोल्डिंग कर लेंगे। और फोल्डिंग करने के बाद यहाँ से देखिए ये चार भाग में करिए, इसको फिर इधर कर दिए। अब देखिए अब लिखना स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग लिखते हैं कहाँ से जी, तो यहाँ से देखिए ये चार चौथाई हो गया, तो इसमें से एक चौथाई वाला पार्ट को छोड़ के ये तीन चौथाई में लिखते हैं यहाँ से। यानी जैसे क्वेश्चन कोई भी है तो यहाँ से हम लोग क्वेश्चन नंबर एक लिख कर यहाँ से आंसर लिख के इस तरह से हम लोग लिखें। क्लियर हुआ। ध्यान दीजिएगा ये प्रीवियस ईयर का ये क्वेश्चन है जी, प्रैक्टिकल का क्वेश्चन है, फिटर ट्रेड वालों के लिए स्पेशल है। तो ध्यान से देखिए एग्जाम में क्वेश्चन सेम टू सेम ऐसा ही रहता है। जैसे देखिए फर्स्ट में रहेगा list out tools and equipment required to perform practical, तो ये पाँच नंबर का रहता है। उसका सेकंड वाला write down the sequence of operation to perform the practical along with safety precaution, तो ये आपका दस नंबर का होता है जी। <clears throat> तो एग्जाम में आप लोग को यही दोनों क्वेश्चन लिखने वाला होता है। ये बाकी आप लोगों को प्रैक्टिकल में, ये प्रैक्टिकल में जाके इस टाइप का जॉब बनाना होता है जी। और ये थर्ड होता है जी आप फाइनल होता है, फोर्थ होता है जी आपका वाइवा। तो वाइवा दस नंबर। तो ध्यान से देखेंगे इस क्वेश्चन को हम लोगों ने, हम लोग सॉल्व करेंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे तो आप लोग को बताएँ जी। कोई भी पेज को यहाँ पे देखिएगा, एक दो तीन चार, चार भाग में यहाँ पे हम लोग बांटे हुए हैं जी चौथाई में, समझ गए हैं। इसका ध्यान, ये क्वेश्चन है जी, ली, list out tools the equipment required to perform practical. तो देखिए ये पाँच नंबर का इसमें बोल रहा है, यानी इस प्रैक्टिकल को करते समय किन किन टूल्स का आपको प्रयोग होता है, किस किस औजार का प्रयोग किया जाता है, उसका नाम लिखिए। तो इसी क्वेश्चन को देखिएगा यहाँ पे हम लोग सॉल्व किए हैं जी। तो क्वेश्चन नंबर एक का सॉल्व देखिए ये सब अपने से भर लीजिएगा, हम यहाँ पे भर नहीं रहे हैं जी। तो ये बता दिए कैसे कि, किस तरह आप लोग को भरना है जी। तो ये फर्स्ट वाला है, तो इसका देखिए फर्स्ट वाला यहाँ पे हम लोग बनाए हैं जी, क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पे टूल्स और इक्विपमेंट्स यानी औजार और उपकरण। तो फर्स्ट में स्टील रूल, सेकेंड में बेंच वाइस, थर्ड में हेक्सा फ्रेम, फोर्थ है try square, vernier height gauge, marking table, angle plate. उसके बाद नेक्स्ट है जी यहाँ पे marking media, prick, punch, ball pin, hammer, flat file, half round file, round file, safe edge file. तो क्लियर हुआ। तो देखिए इसमें दिया है आपको पाँच नंबर का है, तो कम से कम कोशिश कीजिए पाँच नंबर का है तो दस टूल्स का नाम लिखिए। लेकिन यहाँ पे हम आप लोगों को चौदह को टूल्स का नाम लिख दिए। क्लियर हुआ जी। लेकिन अब सेकेंड में क्या हुआ, सेकेंड में कह रहा है जी, तो देखिए अगर दस गो से ज़्यादा लिख रहे हैं तो आपको पाँच में पाँच नंबर आसानी से मिल सकता है। अगर अगर दस से कम लिख रहे हैं टूल्स का नाम तो हो सके आपको दो तीन नंबर कट सकता है। क्लियर है। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशन। तो यहाँ पे देखिए यानी क्रिया विधि, सेकेंड में लिखना है क्रिया विधि और सावधानी क्या है। तो देखिए फर्स्ट में सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशन यानी कैसे उसको कटाई छटाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये जो हम बता रहे हैं जी, इसी तरह आप लोग नॉर्मल याद कर लीजिएगा तो किसी भी जॉब में आसानी से ये लिख सकते हैं। जैसे देखिए कैसे देखिए, तो फर्स्ट में होता है दी गई ड्राइंग के अनुसार मेटल को नापा गया। सेकेंड है नापने के बाद हेक्सा ब्लेड से बेंच वाइस में बांधकर काटा गया। नेक्स्ट है पार्ट ए और पार्ट बी को बेंच वाइस में बांधकर उनकी समतल सतह तैयार किया गया जी। क्लियर हुआ। नेक्स्ट है जी, उसके बाद पार्ट ए पार्ट बी का सही कोण निकाला गया जो 90 डिग्री पर हो। नेक्स्ट है जी, उसके बाद पार्ट ए और पार्ट बी पर मार्किंग मीडिया लगाकर सूखने के लिए रखा गया। यानी इस जॉब को जैसे जैसे आप लोग स्टेप बाय स्टेप बनाइएगा, काम कीजिएगा, वही सब इसमें क्या विशेष रूप से लिखना है। सूखने के बाद यहाँ पे देखिएगा, ये सूखने के बाद पार्ट ए और पार्ट बी को मार्किंग टेबल पर रख कर हाइट गेट की मदद मदद से दी गई ड्राइंग के अनुसार मार्किंग किया गया।
मार्किंग को पक्का करने के लिए प्रिक पंच या बॉल पिन हैमर की सहायता से मार्किंग पक्का किया गया। नेक्स्ट है मार्किंग को पक्का करने के बाद रफ मटेरियल को हेक्सा ब्लेड की सहायता से काटा गया। उसके बाद काटने के बाद आवश्यकता अनुसार फाइलिंग किया गया जिससे कि जॉब फिनिशिंग हो सके। नेक्स्ट है जी, जॉब फिनिशिंग करने के बाद पार्ट ए और पार्ट बी को आपस में जोड़कर, देखिए इस ये जो वाला जॉब है इसमें मेल फीमेल है जी, तो जो भी क्रिया किए हैं जी आप उसको लिख सकते हैं। तो पाँच सात पॉइंट कम से कम लिख दीजिए। तो हम यहाँ पे आप लोगों को बारह पॉइंट लिख दिए हैं, थोड़ा सा लंबा चौड़ा करके लिख सकते हैं जी। उसके पार्ट ए और पार्ट बी को चेक करने के बाद उनकी बाहरी सतहों को फिनिशिंग किया गया। नेक्स्ट है जी, अंत में फिनिशिंग के फिनिशिंग के बाद जॉब पर जो नंबर दिया गया है, जैसे ये पार्ट वन है, ये टू है, तो इस तरह हम जॉब पे भी नामांकित करते हैं जी जॉब बनाने के बाद। क्लियर है। उसके बाद देखिए जॉब बनाते समय किन किन सावधानियों, किन किन पॉइंट को ध्यान में रखा जाता है, यानी ये गलती न हो जाए जी। तो वही है जी, इसी में यहाँ पे, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे सेफ्टी फ्रीक्वेंसी और सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशन, तो इसमें दो ठो पूछ रहा था, यानी ये हो गया आपका क्रिया विधि और ये हो गया आपका सेफ्टी प्रिकॉशन मतलब सावधानियाँ। तो बिना हैंडल वाली रेती का प्रयोग नहीं करना चाहिए, फटे हैंडल वाला हैमर का प्रयोग नहीं। ये जितना हम यहाँ पे आप लोग को लिखवाए हैं, बताए हैं, इसको आसानी से थोड़ा बहुत दो बार तीन बार पढ़ लीजिए, कोई भी जॉब आ रहा है इतना आसानी से आप लिख सकते हैं जी। देखिए ये लिखने वाला काम कितना का नंबर का आता है जी, पंद्रह नंबर का। बाकी ये देखिए, बाकी ये जो तीन नंबर है ये आप लोगों को प्रैक्टिकल करना होता है, उसके बाद ये दस नंबर का वाइवा में होता है। क्लियर हुआ है? तो आशा करते हैं जी। देखिए ये कॉपी को देखिएगा कैसे हम चौथाई छोड़ छोड़ के लिखे, इसी तरह आप लोग भी कोशिश कीजिएगा एग्जाम में जब आप लोगों को कॉपी मिले तो इसी तरह चौथाई छोड़ के लिखिएगा, क्योंकि एग्जाम में पेज होता है रहता है ज़्यादा, इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए दिक्कत होता है, लेकिन फिटर वालों में पेज का कमी नहीं होता है जी, इलेक्ट्रीशियन वाला सबको कम पड़ जाता है जी। तो इसको ध्यान में रखते हुए पेज को चार भाग में फोल्डिंग करने के बाद ही आप लोग बनाना शुरू कीजिएगा। तो ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगले क्लास में इसी तरह का और भी टॉपिक लेकर।